Hello guys, welcome to the science news. दोस्तों, blood group के दूसरे पार्ट में आइए हम जानते हैं कि blood group का Rhesus factor क्या है, यानी हम जो blood group के आगे नेगेटिव या पॉजिटिव लगा हुआ देखते हैं वो आखिर क्यों लगा हुआ होता है। अगर आपने blood group के पहले पार्ट को नहीं देखा है तो आप पहले इसके पहले पार्ट को देख लें, जिसमें आप जान पाएंगे कि इंसान के एक जैसे दिखने वाले blood को आखिर ग्रुप में क्यों बांटा गया है। blood group के पहले पार्ट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर आप हमारे चैनल पेज पर जाकर इसे देख सकते हैं। तो आइए अब इस वीडियो में हम blood group के Rhesus factor के बारे में जानते हैं। दोस्तों, एक साइंटिस्ट थे अलेक्जेंडर वीनर। एक समय वो एक Rhesus monkey के blood के ऊपर रिसर्च कर रहे थे। अचानक उन्होंने एक मंकी के रेड ब्लड सेल्स के सरफेस के ऊपर कोन और कर्व शेप के अलावा भी एक अलग शेप के एंटीजन को देखा। ये एंटीजन क्यूबिकल शेप में था। उन्हें इसे देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि अभी तक सबको यही पता था कि रेड ब्लड सेल्स के सरफेस के ऊपर सिर्फ दो तरह के ही एंटीजन होते हैं। इस बार उन्होंने बहुत सारे बंदरों के blood को कलेक्ट किया और उनके ऊपर रिसर्च करना शुरू किया। उन्होंने देखा कि कुछ बंदरों के रेड ब्लड सेल्स के सरफेस पर ये क्यूबिकल शेप के एंटीजन थे और कुछ के ऊपर नहीं थे। फिर इंसानों के blood के ऊपर रिसर्च किया गया। इंसानों के blood के रेड ब्लड सेल्स के ऊपर भी इस तरह के क्यूबिकल शेप के एंटीजन देखने को मिले। बंदरों की तरह ही कुछ इंसानों के रेड ब्लड सेल्स में ये एंटीजन थे और कुछ में नहीं थे। अब अगर दुनिया में कोई भी चीज़ मौजूद है तो उसे बायोलॉजिकल टर्म में पॉजिटिव से दिखाते हैं और जो मौजूद नहीं है उसे नेगेटिव से दिखाते हैं। इसलिए जिस भी इंसान के रेड ब्लड सेल्स के सरफेस के ऊपर ये क्यूबिकल शेप के एंटीजन दिखाई देते हैं, उनके blood group के आगे RH positive लिख दिया जाता है, और जिनके रेड ब्लड सेल्स में ये एंटीजन नहीं होते उनके blood group के आगे RH negative लिख दिया जाता है। इस फेनोमिना को Rhesus factor या rh factor इसलिए कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले इसे Rhesus बंदरों में देखा गया था। उम्मीद है कि आप blood group के Rhesus factor को भी अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर आपको अभी भी इसमें कुछ समझ में नहीं आया है तो आप INSTAGRAM पर जुड़कर अपना कोई भी सवाल मुझसे पर्सनली पूछ सकते हैं। हमारे INSTAGRAM channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें और इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और ऐसे ही साइंस की नॉलेज से हमेशा अपडेट रहने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं the science news को। Thanks for watching friends.